नमस्कार दोस्तों, KS Field पर मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं एक ऐसे फीचर की जिसके आने के बाद दोस्तों जितने भी लोग यूपीआई का यूज करते हैं, यानी कि गूगल पे, फ़ोन पे या paytm का इस्तेमाल करते हैं, और उनके सामने जो एक प्रॉब्लम थी कि कभी-कभी उनका जो बैंक सर्वर है डाउन होने की वजह से वो अपनी पेमेंट नहीं कर पाते थे, तो उस समस्या का समाधान दोस्तों अब जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने npci के साथ मिलकर समाप्त कर दिया है। यानी कि अब इन फ्यूचर कभी भी आप कहीं पर भी जाएंगे और अगर आप इस फीचर का इस्तेमाल करेंगे तो आपकी दो हज़ार रुपये तक की अमाउंट का पेमेंट आप कभी भी किसी भी समय कर सकते हो, आपकी ट्रांजैक्शन फेल नहीं हो पाएगी। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो एक दिन के अंदर आप चार हज़ार रुपये तक का पेमेंट कर सकते हैं। इसके साथ साथ upi lite इस फीचर का नाम है। और दोस्तों ये अभी जो है आपको अभी से लगभग दो महीने पहले bhim upi में देखने को मिला था और उसके बाद दोस्तों दूसरे नंबर पर ये paytm के अंदर आया है। टोटल मिलाकर जितनी भी भारत के अंदर एप्लीकेशन है जिसके माध्यम से आप पैसा ट्रांसफर कर सकते हो, Amazon, PhonePe, Paytm, Google Pay, bhim UPI, इनमें से सिर्फ और सिर्फ दो के पास ही अभी ये सुविधा है आज की तारीख में, जबकि मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, यानी कि दो मार्च दो हज़ार तेईस। इसके बाद हो सकता है दूसरी एप्लीकेशन में भी ये जो है सुविधा आपको देखने को मिल जाए। अब इसका फायदा क्या है दोस्तों, तो देखिए जब भी आप कभी भी किसी भी समय किसी भी दुकानदार के पास जाते हैं, वहां पर जाकर कोई सामान खरीदते हैं, पैसे आपके पास नहीं है, कैश नहीं है आपके पास, क्योंकि आज की तारीख में साठ से सत्तर परसेंट लोग ऐसे हैं जो अपना पॉकेट नहीं रखते हैं, कैश लेकर नहीं चलते हैं, वो सोचते हैं कि हमारा जो फ़ोन है इसी से हम सारी पेमेंट कर देंगे। तो ऐसे में सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि जब आप सामान खरीद लें, गुड्स वगैरह खरीद लें, और जब आप पेमेंट करने जा रहे हैं दोस्तों तो आप पेमेंट नहीं कर पाते थे। क्यों? क्योंकि पता चलता था कि पेमेंट करने के साथ ही कि आपका जो बैंक सर्वर है दोस्तों वो डाउन है और डाउन होने की वजह से आप पेमेंट नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे में बहुत बड़ी समस्या होती थी। इसी समस्या का समाधान जो है अब आरबीआई ने npci के साथ मिलकर निकाल लिया है। यानी कि आप कहीं पर भी जाते हैं, कुछ भी सामान खरीदते हैं, यानी कि अगर सर्वर डाउन भी है आपका तो आप तब भी दो हज़ार रुपये तक की पेमेंट आसानी से कर देंगे। कैसे इसको इस्तेमाल करना है वो सारा यहां पर मैं प्रोसेस आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले देखिए दोस्तों, दो हज़ार रुपये जब एक बार आप अपने upi wallet में डाल लेंगे, upi lite में डाल लेंगे, उसके बाद आपको पिन डालने की आवश्यकता नहीं है। यानी कि वो सिक्योरिटी पिन जो कि आप हर बार किसी को भी एक रुपये की भी पेमेंट करते हैं तो वही पिन डालना पड़ता है, उसको डालने की आवश्यकता नहीं है। यहां पर सिर्फ और सिर्फ आप स्कैन करेंगे और स्कैन करने के बाद अमाउंट डालेंगे और अमाउंट डालने के बाद आपसे पूछा जाएगा क्या आप इतने रुपए भेजना चाहते हैं, सेंड करना चाहते हैं। आपको लगेगा कि ठीक है करना चाहते हैं तो ओके ही करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है। इसके फ़ायदे क्या क्या है, एक तो देखिए आपको कोई भी पिन डालने की बार बार आवश्यकता नहीं है। इसके साथ साथ आपका जो पेमेंट है वो फेल नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट दोस्तों पास ही होगा, क्योंकि ये आपके वॉलेट में है और आपको यहाँ पर ज़्यादा इंटरनेट की आवश्यकता नहीं है। आपका डेटा खत्म हो गया है, जो भी पैक है एक जीबी, दो जीबी, तीन जीबी का वो खत्म हो चुका है। अब दो तीन के बी की स्पीड भी अगर आपके जो है मोबाइल में आ रही है, उस पर भी आप सिर्फ अपने ऐप को ओपन कर लेंगे एक बार तो भी आपकी पेमेंट हो जाएगी। इसके साथ साथ दोस्तों अगर आपने अपने upi wallet में पैसा डाल लिया, अब उसको बैंक में ट्रांसफर करना चाहते हैं वापस तो वो भी हो जाएगा।
आपकी स्टेटमेंट बिल्कुल क्लीन रहेगी, क्योंकि यहाँ पर आप दो दो एक एक तीन तीन दस दस बीस बीस रुपए का या पचास रुपए का जो बार बार पेमेंट करते हैं वो हर एक अमाउंट आपके बैंक अकाउंट से कटती है। तो ऐसे में जितना पैसा आप वॉलेट में डालेंगे वही जो है शो होगी आपकी स्टेटमेंट में, और उसके बाद जितनी भी पेमेंट करेंगे वो आपके बैंक स्टेटमेंट में शो नहीं होगी, पर आप जिस ऐप का इस्तेमाल कर रहे हैं उसके ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में सारा कुछ शो होगा। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर जो आपकी 100% सिक्योरिटी है, क्योंकि अभी तक आपको लगता है कि आप अपने दोस्तों से या जानने वालों से या भीड़ में कहीं पर भी पिन डाल रहे हैं तो आपको ऐसे छिपाना पड़ता है। छिपाने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि यहाँ पर पिन मांगा ही नहीं जाएगा। इसके कुछ नुकसान भी है दोस्तों, ये तो फायदे हो गए। नुकसान क्या है, एक बार में आप सिर्फ और सिर्फ दो सौ रुपये की पेमेंट कर सकते हो, यानी कि अगर आप कहीं पर पाँच सौ रुपये की पेमेंट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको तीन बार ट्रांजैक्शन करनी पड़ेगी, यानी कि दो सौ रुपये, दो सौ रुपये, फिर सौ रुपये इस तरीके से जाएंगे। एक बार में दो सौ रुपये से ज़्यादा आप पे नहीं कर सकते। और साथ ही साथ इसकी जो लिमिट है दोस्तों वो दो हज़ार रुपये है। एक बार में आप अपने वॉलेट में दो हज़ार रुपये ही ट्रांसफर कर पाएंगे, पर दो हज़ार रुपये खर्च करने के बाद एक दिन के अंदर आप चार हज़ार रुपये तक जो है इसमें डाल सकते हैं। तो चार हज़ार रुपये तक जो है आप एक दिन में खर्च कर सकते हैं, पर ये दो दो हज़ार करके एक दिन में दो बार ही आप पैसे डाल पाएंगे, तीसरी बार आप नहीं डाल पाएंगे। तो ये इसके कुछ लाभ भी हैं, कुछ नुकसान भी हैं। अब दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ कि आप इसको इस्तेमाल कैसे करेंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया दोस्तों, आप अपने फ़ोन के अंदर अभी फ़िलहाल दो ऐप में ही इसको यूज कर सकते हैं। नंबर एक मैं आपको बताने वाला हूँ भीम। भीम में दो महीने पहले से ये फीचर आ गया है और मैं इसको यूज भी करता हूँ। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है अपने भीम ऐप को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों आप अपना पासवर्ड डालेंगे और यहाँ पर खोलेंगे। अभी आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर मेरा डेटा जो है शो हो चुका है। मैंने जो है भीम ऐप ओपन कर लिया है। यहाँ पर सबसे पहले जहाँ पर आपको पंजाब नेशनल बैंक देखने को मिल रहा है यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दो तरीके के ऑप्शन दिखते हैं। नंबर एक, ऊपर वाले में आपको देखने को मिलेगा आपका बैंक अकाउंट, जो कि मेरा पंजाब नेशनल बैंक है, जो कि यहाँ पर मेरा जो है लॉगिन हो रखा है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और इसके बाद जो ऑप्शन आता है उसके नीचे आता है upi lite. दोस्तों यहाँ पर upi lite है। तो upi lite में जो है दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर आप जो है आसानी से पैसे डाल भी सकते हैं। अब कैसे डालेंगे दोस्तों, तो यहाँ पर देखिए ऐड मनी करेंगे। जैसे ही आप ऐड मनी करेंगे इस तरीके से आपका जो भी बैंक अकाउंट आपके ऐप के साथ लिंक है वहां पर आपको दिखा देगा। इस ऐप में क्या है दोस्तों, अगर आप भीम यूपीआई जो है कर रहे हैं तो यहाँ पर मिनिमम आप पाँच सौ रुपये तक डाल सकते हैं और मैक्सिमम आप दो हज़ार रुपये तक डाल सकते हैं। यानी कि यहाँ पर एक लिमिट है कि आप पाँच सौ रुपये तक ही डाल पाएंगे। मान के चले हम पाँच सौ रुपये पर क्लिक करते हैं और हम ऐड फंड पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम ऐड फंड पर क्लिक करेंगे दोस्तों हमारे सामने इस तरीके से ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर जो है हम अपना पासवर्ड डालेंगे और पासवर्ड डालने के बाद हम ओके पर क्लिक करेंगे और आप देख सकते हो दोस्तों हमारे जो पाँच सौ रुपये हैं वो हमारे वॉलेट के अंदर आसानी से ट्रांसफर हो जाएंगे। अभी एट अ टाइम आपको देखने को मिल भी जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों आपके सामने है गो टू लाइट यूपीआई।
और यहाँ पर आप देखेंगे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने देखने को मिलेगा कि पाँच सौ रुपये दोस्तों यहाँ पर जो है हमारे ऐड हो चुके हैं। अब सेंड कैसा करना है वही है, आप सेंड पर क्लिक करेंगे और जिसको भी आप सेंड करना चाहते हैं दोस्तों वहाँ पर आप आसानी से जो है पैसे ट्रांसफर कर, कर पाएंगे। सभी माध्यम यहाँ पर देखने को मिलेंगे। चलिए दोस्तों ये तो हो गया गूगल। अब हम बात करेंगे दोस्तों, अगर हम जिस दूसरे ऐप की बात कर रहे हैं, दूसरे में आता है दोस्तों paytm, यानी कि अभी भीम और paytm दो में ही हम यूज करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने जो है ऐप ओपन किया है और हमारा जो है paytm है ऊपर देखने को मिलेगा। आप थोड़ा नीचे आएंगे और नीचे जैसे आएंगे दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा upi lite. इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन है। यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है दोस्तों paytm के अंदर की आप यहाँ पर एक रुपया भी जो है ऐड कर सकते हैं और मैक्सिमम दोस्तों आप जो है यहाँ पर दो हज़ार रुपये तक ही ऐड कर पाएंगे। यहाँ पर दो हज़ार रुपये दोस्तों नीचे आपको देखने को मिलेगा कि एक रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये तक ऐड कर पाएंगे। अब मैं आपको दिखाता हूं दोस्तों यहाँ पर दस रुपये ऐड करना। देखिए यहाँ पर दस रुपये मैंने डाल दिया। यहाँ पर ऐड मनी पर क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है। जो भी आपका बैंक अकाउंट होगा उससे आपका पैसा ट्रांसफर होगा दोस्तों इसमें आ जाएगा। अभी देखिए प्रोसेसिंग चल रही है, आपके सामने है। जैसे ये कंप्लीट होगा दोस्तों ये जो दस रुपये हमारे वॉलेट के अंदर ट्रांसफर हो जाएंगे। आप देख सकते हो दोस्तों मैसेज आ चुका है। अगर हम यहाँ पर चेक बैलेंस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे यहाँ पर शो होने लगे हैं कि कितना पैसा हमारे पास है। और इस तरीके से आप ऊपर देखेंगे दोस्तों upi lite में टोटल मिलाकर सिक्सटी रुपये जो है हमारे आ चुके हैं। यहाँ पर अब दोस्तों यहाँ पर हमारे वॉलेट के अंदर जो है पैसे आ चुके हैं। अब हमें पेमेंट कैसे करनी है, देखिए यहाँ पर सिंपल सी बात है दोस्तों, जब आप किसी को पेमेंट करेंगे स्कैन एंड पे है या टू मोबाइल कॉन्टैक्ट नंबर है, यहाँ पर आप किसी को भी ले सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर ऐसे ही एक नाम ले लेता हूँ। यहाँ पर देखिए नाम है और यहाँ पर उसके बाद दोस्तों आपको जो है अमाउंट डालनी है, जो भी आप अमाउंट डालेंगे। और उसके बाद दोस्तों आपके सामने एक और ऑप्शन आएगा। अमाउंट डालने के बाद देखिए यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि आप कहाँ से सेंड करना चाहते हैं। यानी कि यहाँ पर ऑप्शन आ गया कि हमारा जो है पीएनबी अकाउंट है, उसके बाद यहाँ पर देखिए paytm जो है बैंक है और उसके साथ साथ सबसे ऊपर आ गया upi lite. तो यहाँ पर सिक्सटी रुपये हमें देखने को मिल रहा है upi lite और इसी पर टिक है। अगर हम यहाँ पर करना चाहते हैं तो इससे करेंगे और नीचे पर टिक करना चाहते हैं तो नीचे पर करेंगे। यानी कि टोटल मिलाकर हमारे पास ऑप्शन आ जाता है कि हम कौन से ऑप्शन का जो है इस्तेमाल करना चाहते हैं। जो भी ऑप्शन हम लेंगे उसके बाद हम जो है पे सिक्योर पर जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों हमारी पेमेंट हो जाएगी। तो इस तरीके से बहुत आसान है इसका इस्तेमाल करना। और आपकी जो पेमेंट बार बार दोस्तों रुक जाती थी सिर्फ और सिर्फ सर्वर डाउन होने की वजह से, वो नहीं हो पाएगी। हंड्रेड परसेंट आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और सिक्योर भी है। और यहाँ पर मैं आपको बताऊं, आप अपने बच्चों को भी अगर ये बोल देंगे कि ठीक है जी आप मेरा मोबाइल लेकर चले जाओ, दो हज़ार रुपये इस वॉलेट के अंदर पड़े हुए हैं, आप आसानी से इससे पेमेंट कर देना, तो आप उससे को मतलब किसी दूसरे माध्यम से भी आप इसका इस्तेमाल करा सकते हो। परिवार में किसी को भी अपना फ़ोन दे देंगे, वो भी जो वॉलेट के अंदर पैसा है उसमें उनको सिक्योरिटी पासवर्ड डालने की आवश्यकता नहीं है, आपको पासवर्ड बताने की आवश्यकता ही नहीं है किसी को, उस वॉलेट से वो आसानी से पेमेंट कर लेंगे। तो दोस्तों ये फीचर था जो कि टोटल मिलाकर बहुत शानदार था। ये अगर आपको आर्टिकल अच्छा लगा हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।